नमस्कार दोस्तों, topiramate मेडिसिन मानसिक रोगों में चलने वाली अत्यंत ही महत्वपूर्ण दवाओं में आती है। अगर किसी व्यक्ति को मानसिक रोग हैं, जैसे कि एक रोग की बात करूं मैं माइग्रेन, तो उस कंडीशन में topiramate का इस्तेमाल doctor आज के समय में कर रहे हैं। Topiramate मेडिसिन मार्केट में टोपामैक्स और टॉपर नाम के ब्रांड नेम से मिल जाएगी। Topiramate मेडिसिन एक प्रिस्क्राइब दवा है, मतलब doctor के प्रिस्क्रिप्शन पर आप इसे खरीद सकते हैं, नहीं तो आप ये मार्केट से नहीं खरीद पाएंगे। मार्केट में topiramate का पहले जो फॉर्म आता था वो सिर्फ टैबलेट का था, अब इसके कुछ इंजेक्शन भी मार्केट में आने लगे हैं। Topiramate मेडिसिन काफ़ी इंपॉर्टेंट दवा है, इसलिए इसका इस्तेमाल भी मानसिक रोगों में किया जाता है। और ये कौन-कौन सी बीमारियां हैं इसके बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। Topiramate मेडिसिन migraine जैसी बीमारी में दिया जाता है। माइग्रेन क्यों होता है, आपको यहाँ पे कुछ सारी दिक्कतें समझ में आ रही हों। Lack of sleep, stress and anxiety, caffeine का ज़्यादा प्रयोग, फिजिकल एक्सरसाइज ना कर पाना, इन सब वजहों से माइग्रेन हो सकता है। दोस्तों, माइग्रेन के बाद जो दूसरी बीमारी है वो है epilepsy. Epilepsy का मतलब होता है अगर कोई मरीज मिर्गी का पेशेंट है, मतलब उसे मिर्गी के दौरे आते हैं या मिर्गी का पेशेंट है, तो उस कंडीशन को या उस बीमारी को बोलते हैं epilepsy. तो इसके इलाज में भी इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। Topiramate का जो तीसरा बहुत ही इम्पॉर्टेंट यूज़ है वो है किसी व्यक्ति में अगर सीजर्स डेवलप हो रहे हैं, मतलब जब न्यूरॉन्स से न्यूरॉन्स के बीच बमबारी होती है सिग्नल्स की, तो उस वजह से सीजर्स डेवलप होते हैं और शरीर में झटके आने शुरू हो जाते हैं, तो इन्हीं झटकों को ये कम करती है। Topiramate मेडिसिन का जो इस्तेमाल है वो कितनी कितनी मात्रा में होना चाहिए ये भी आप जान लीजिए। Topiramate मेडिसिन का जो एडल्ट डोज है दोस्तों वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बाकी डोज आप एडल्ट डोज के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। जो इसकी मैक्सिमम और मिनिमम अमाउंट है वो 15 mg है और मैक्सिमम है 400 mg per day. दिन में इसका इस्तेमाल आप ओडी या बीडी जैसा doctor प्रिस्क्राइब करे उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। Topiramate मेडिसिन आपको मार्केट में अलग-अलग प्राइस में मिल जाएगी, मतलब इसके टैबलेट की जो अलग-अलग प्राइस है वो ब्रांड नेम के अकॉर्डिंग है, क्योंकि अलग-अलग कंपनियां दवाएं बनाती हैं। तो topiramate के जो दवाएं हैं ये लगभग 10 टैबलेटें आपको पचास रुपये से लेके एक सौ बीस रुपये के बीच में आसानी से मिल जाएंगी। दोस्तों ये इसका एवरेज प्राइस है। अगर मैं बताऊं आपको कि ये दवा किस तरीके से काम करती है तो थोड़ा उस पर चर्चा करते हैं। इसे बोलते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, कि कोई दवा किस तरीके से किसी भी बीमारी को ठीक करती है। तो जो ये दवा है ना दोस्तों, बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और जब topiramate दवा किसी व्यक्ति को खिलाई जाती है तो ये व्यक्ति के शरीर में जाकर सोडियम चैनल को ब्लॉक कर देती है, मतलब उसके काम को रोक देती है और इंक्रीज़ करती है गाबा रिसेप्टार के काम को, जिसकी वजह से माइग्रेन जैसी बीमारी, epilepsy जैसी बीमारी और सीजर शरीर में ठीक होने लगते हैं। आप जान लेते हैं इसके कुछ नकारात्मक प्रभाव को, जिसे बोलते हैं साइड इफेक्ट। Topiramate मेडिसिन का जो पहला साइड इफेक्ट है वो है मेंस्ट्रुएशन पीरियड का डिस्टर्ब हो जाना। कभी मेंस्ट्रुएशन पीरियड पहले आएगा और कभी समय से बाद में, और तो और इसमें हैवी पेन भी हो सकता है। अगर हैवी पेन हो रहा है तो मतलब है ये topiramate का एक साइड इफेक्ट है, इसलिए इसका इस्तेमाल ज़्यादा लंबे समय तक नहीं किया जाता है। जो उसका दूसरा साइड इफेक्ट है वो है धुंधलापन दिखाई देना, मतलब अगर ज़्यादा इसका इस्तेमाल करेंगे तो ब्लड विज़न होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, लोगों को सही से दिखता नहीं है और सब कुछ धुंधला धुंधला नजर आता है। तीसरा इसका साइड इफेक्ट है ड्राउजीनेस। ड्राउजीनेस का मतलब होता है लोगों को उबासी आती रहेगी या उन्हें जमवा ही फील होगी, मतलब उनको लगेगा कि उन्हें नींद आ रही है। ये इसका साइड इफेक्ट ही है। आप चलते हैं ड्रग इंटरेक्शन की ओर। ड्रग इंटरेक्शन का मतलब होता है किस दवा का इस्तेमाल किस दवा के साथ बिल्कुल भी नहीं करना है। तो topiramate का इस्तेमाल दोस्तों डाइफेनहाइड्रामीन के साथ ना करें, नहीं तो जान पे भी बना सकती है। इसी तरीके से एबिलिफाई के साथ इसका इस्तेमाल मना है, और तो और सेरोक्वेल के साथ भी इसका इस्तेमाल बिल्कुल ही मना है। कहीं आप चलते हैं हम लोग कंट्रा इंडिकेशन की ओर। कंट्रा इंडिकेशन का मतलब होता है शरीर में अगर पहले से कोई बीमारी है तो topiramate का इस्तेमाल वहाँ बिल्कुल ही कभी नहीं करना है, नहीं तो वो बीमारियाँ बढ़ जाएंगी और लोगों के पर्टिकुलर अंग खराब हो जाएंगे। अगर किसी व्यक्ति में ब्लड डिसऑर्डर है, ब्लड डिसऑर्डर का मतलब होता है खून में किसी प्रकार की दिक्कत होना, जैसे कि एनीमिया होना, तब topiramate का इस्तेमाल बिल्कुल ही मना है। इसी तरीके से अगर किसी व्यक्ति में हाइपरथर्मिया है, हाइपरथर्मिया मतलब हीट स्ट्रोक, जब ज़्यादा गर्मी की वजह से स्ट्रोक लग जाए तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल बिल्कुल ही मना है। अगर किसी व्यक्ति को सीरियस लीवर डिसऑर्डर है, मतलब कि उसे लीवर से संबंधित गंभीर बीमारियां हैं, तब भी topiramate का इस्तेमाल बिल्कुल ही कंट्रा इंडिकेटेड है, मतलब बिल्कुल ही नहीं करना है। I hope मेरा ये वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कोई सुझाव है तो कमेंट करें और मेरे दूसरे वीडियो देखने के लिए चैनल पर विजिट करें। Thank you for watching.